नमस्कार और टशी दिलेक। Tibettv के हिंदी प्रसारण में आपका स्वागत है। Tibettv के साप्ताहिक हिंदी समाचार में हम दर्शकों को परम पावन Dalai Lama, वर्तमान तिब्बत की परिस्थिति, निर्वासन में तिब्बत तथा तिब्बत मुक्ति साधना के संदर्भ में वैश्विक कार्यक्रमों की जानकारी उपलब्ध कराते हैं। आपके साथ मैं हूं तेंजिन पेलजोर। देखिए इस सप्ताह की प्रमुख खबर। परम पावन Dalai Lama जी ने 12 युवा प्रभावकों एवं परिवर्तनकर्ताओं के साथ करुणा, आशा, मानवता एवं जलवायु परिवर्तन विषय पर संवाद।
ཞུ བ ཡིན ན། འཛམ གླིང དམག ཆེན དང པོ དང དམག ཆེན གཉིས པ། Location is waterfall.
परम पावन Dalai Lama जी का Duke of Edinburgh Prince Philip के निधन पर संवेदना संदेश। चीनी पुलिस ने तिब्बत के कारजे काउंटी में छह प्रसिद्ध तिब्बतियों को गिरफ्तार किया। चीनी अधिकारियों ने तिब्बत के जावंगपो शहर में दमन और शोषण अधिक बढ़ाया। तिब्बती निर्वाचन आयोग द्वारा 2021 Sikyong और निर्वासित तिब्बती सांसद के लिए अंतिम चरण का मतदान। तिब्बत के लिए संसदीय समूह द्वारा यूरोप के सभी देशों की संसदों में परम पावन Dalai Lama जी के उत्तराधिकारी मामले पर प्रस्ताव रखने की घोषणा। अब सुनिए समाचार विस्तार से। इसी 12 अप्रैल 2021 को परम पावन Dalai Lama जी ने कनाडा स्थित एक बेहतर सामूहिक विश्व तथा फ्रेंच के प्रतिकार बने संस्थाओं द्वारा आयोजित 12 युवा प्रभावकों एवं परिवर्तनकर्ताओं के साथ संवाद किया था। इस संवाद में युवा कार्यकर्ताओं ने परम पावन Dalai Lama जी के साथ मानवता, आशा, करुणा एवं जलवायु परिवर्तन विषयों पर वार्तालाप किया।
Little different color or different physical shape. Otherwise, the same.
अपने संबोधन में परम पावन Dalai Lama जी ने कहा कि आज के समय हमें पूरी मानवता के बारे में सोचना चाहिए।
Emotion or, or brain, same. And the reality, now we have to live together on this planet.
हमारा केवल अपने राष्ट्र या महाद्वीप के बारे में सोचना पर्याप्त नहीं है।
Now time come, we should think about humanity, about world.
हमें पूरे दुनिया को शामिल करना होगा।
No, no longer talking my nation, my nation, like that.
हमें ये स्वीकार करने की आवश्यकता है कि हम सभी वैश्विक अर्थव्यवस्था का हिस्सा है और हम सभी को जलवायु परिवर्तन एवं ग्लोबल वार्मिंग से खतरा पड़ रहा है।
So, uh, my commitment is promotion of sense of oneness of 7 billion human beings.
उन्होंने कहा कि बुनियादी स्तर पर हम सभी एक समान इंसान हैं।
Uh, when I was in Tibet, we feel Tibetan, Tibetan.
हमारी त्वचा के रंग, हमारी आंखों के आकार और नाक में छोटी अंतर हो सकते हैं, परंतु जब हमारी भावनाओं और हमारी चेतना की बात करते हैं तो हम सभी एक समान हैं।
Uh, now, that is a concept, uh, carrying that concept of uh, environment,
मैं मानवता की एकता के बारे में व्यापक जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए प्रतिबद्ध हूँ।
Now whole Europe, I mean whole world, East, West, South, North, we all are part of the humanity. Uh, we have to think about humanity, about the world. Now today's world, no longer sort of thinking my nation, my continent. No. No, because the reality, everything interconnected. Uh, for example, global uh, economy. And then also now, one new thing is global warming. So now, uh, such sort of period, no longer thinking my nation, my continent. No. Now we have to think humanity, about world.
Duke of Edinburgh Prince Philip के निधन का समाचार मिलने पर परम पावन Dalai Lama जी ने क्वीन एलिजाबेथ और प्रिंस चार्ल्स को एक पत्र लिखकर संवेदना प्रकट की है। अपने संदेश में परम पावन Dalai Lama जी ने क्वीन एलिजाबेथ को कहा कि मुझे ये जानकर अत्यंत दुख हुआ कि महामहिम प्रिंस फिलिप का निधन हुआ था। उन्होंने कहा कि मैं उनके लिए प्रार्थना करूंगा और इस दुखद की घड़ी में मैं सभी परिजनों के प्रति शोक प्रकट करता हूं। उन्होंने प्रिंस फिलिप द्वारा सार्थक जीवन जीने के लिए सराहना की। इसी प्रकार Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay ने अपने एक संवेदना संदेश में केंद्रीय तिब्बती प्रशासन और तिब्बती लोगों की ओर से ब्रिटेन के Duke of Edinburgh Prince Philip के आकस्मिक निधन पर शोक प्रकट किया था। रेडियो फ्री एशिया के अनुसार चीनी पुलिस ने कार्जे तिब्बत ऑटोनॉमस प्रीफेक्चर से तिब्बती समुदाय के छह प्रसिद्ध तिब्बतियों को हाल के दिनों में गिरफ्तार किया था। उनकी गिरफ्तारी का कोई भी कारण अब तक नहीं बताया गया है। चीनी अधिकारियों ने लेखक एवं पर्यावरणीय कार्यकर्ता से नम, तिब्बती कार्यकर्ता छिरिंग डोल्मा, पूर्व राजनीतिक बंदी खांके ड्रुपा क्यप तथा राजनीतिक कार्यकर्ता गंगबू युड्रुम को गिरफ्तार किया था।
अन्य दो आंदोलनकारी तिब्बतियों की पहचान के बारे में अब तक कोई जानकारी नहीं मिली है। तिब्बत के पूर्व राजनीतिक बंदी गोलोक जिग्मे के अनुसार इन छह तिब्बतियों को चीनी शासन ने तिब्बतियों की बुनियादी अधिकारों की मांग करने के लिए हिरासत में लिया गया था। उन्हें कहाँ रखा गया है उस बारे में भी चीनी सरकार कुछ नहीं बता रहा है। सूचना एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध विभाग के संयुक्त राष्ट्र, यूरोपीय संघ और मानवाधिकार डेस्क के अनुसार तिब्बत के जावंगपो शहर में चीनी शासन ने तिब्बतियों पर पुलिस और कमांडो की तैनाती बढ़ा दी है। यह सब तब हुआ जब जावंगपो के रहने वाले तिब्बती भिक्षु तेंजिन न्यिमा का चीनी जेल में यातना झेलने के कारण निधन हो गया था। तेंजिन न्यिमा की तिब्बत के लिए चीनी जेल में बलिदान के प्रति एकजुटता दिखाने और शोक प्रकट करने के लिए स्थानीय तिब्बतियों ने वीचैट में मैसेज पोस्ट किया था, जिसके बाद चीनी अधिकारियों ने कई स्थानीय तिब्बतियों को गिरफ्तार कर पूछताछ की। ह्यूमन राइट्स वॉच ने यह पहचान किया है कि जावोंगपो में तैनात सुरक्षा बल स्नो वुल्फ कमांडो है, जो पीपल आर्म पुलिस के एक इकाई है। यहाँ तक कि ये कमांडो जावंगपो शहर में तिब्बतियों की घरों से ज़बरदस्ती परम पावन Dalai Lama जी के चित्र को जब्त कर रहा है। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के निर्वाचन आयोग ने 2021 Sikyong और निर्वासित तिब्बती सांसद के अंतिम चरण के चुनाव का 11 अप्रैल 2021 को आयोजन किया था। भारत समेत पूरे विश्व के 26 देशों में रह रहे तिब्बतियों ने परम पावन Dalai Lama जी द्वारा प्रदान किए गए लोकतांत्रिक अधिकार का भरपूर आनंद लेते हुए मतदान किया है। चुनाव के दौरान तिब्बती लोगों ने निर्वाचन आयोग और तिब्बती प्रशासन के कोविड 19 टास्क फोर्स समिति द्वारा जारी कोरोना महामारी के निर्देशों का पूरी तरह पालन किया गया। चुनाव के अंतिम चरण में कुल पंजीकृत मतदाताओं की संख्या लगभग तिरासी हजार है। इस चुनाव में Sikyong पद के लिए श्री पेम्पा छिरिंग और श्री केलसंग दोरजी उकाछांग उम्मीदवार रहे हैं।
इसी प्रकार इस बार की निर्वासित तिब्बती सांसद के 45 सीटों के लिए तिरानवे प्रत्याशी मैदान में खड़े हैं। इस अवसर पर Sikyong डॉक्टर Sangay के साथ केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के सभी उच्च अधिकारियों ने Dharamsala में अपना मतदान किया है। मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए डॉक्टर Sangay ने कहा कि निर्वासन में तिब्बती लोकतांत्रिक प्रणाली तिब्बत के अंदर रहने वाले तिब्बती भाइयों और बहनों की सच्ची आकांक्षाओं को दर्शाती है।
Tibetans in Tibet don't enjoy freedom, but under the great leadership of His Holiness Dalai Lama, we in exiles have been given this gift of democracy. So today is a proud day where Tibetans all over the world come together to celebrate and participate, embrace.
ये हम सभी तिब्बतियों के लिए गर्व का दिन है।
Yeah, we are sending a message directly to Beijing that there is no democracy in China and Tibetans in Tibet don't enjoy freedom. But under the great leadership of His Holiness Dalai Lama, we in exiles have been given this gift of democracy. So today is a proud day where Tibetans all over the world come together to celebrate and participate and embrace democracy, um, to show that we are refugees for political reason, but as a human being, we are as capable, as you know, good as any other you know, citizens of democratic country.
गत 10 अप्रैल 2021 को तिब्बत के लिए लिथुआनिया संसदीय समूह के सदस्य एंड्रियस निविकस और लाइमा एड्रिकियन ने यूरोप के राजनीतिक एजेंडा में तिब्बत विषय पर वेबिनार का आयोजन किया था। इस बैठक के मुख्य वक्ता में तिब्बत इंटरेस्ट ग्रुप के अध्यक्ष मिकलस पैक्सा, यूरोपीय संघ के सदस्य इजाबेल सेंथोस, तिब्बत कार्यालय के प्रतिनिधि टाशी फुंजोक तथा इंटरनेशनल कैंपेन फॉर तिब्बत के विंसेंट मिटन शामिल थे। इस वेबिनार में लिए गए संकल्प के अनुसार यूरोप के सभी देशों में स्थापित तिब्बत पर संसदीय समूह द्वारा अपने संसदों में तिब्बत के मुद्दे पर प्रस्ताव पारित कराया जाएंगे। अपने भाषण में प्रतिनिधि टाशी फुंसोक ने अपील की कि परम पावन Dalai Lama जी के उत्तराधिकारी के मामले में बौद्ध समुदाय को अधिकार देने संबंधी नीदरलैंड, बेल्जियम तथा जर्मनी के निर्णय का अन्य यूरोपीय देश को अनुसरण करना चाहिए। इसी के साथ आज की खबर यही समाप्त होती है। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे। मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।